Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ पोहे से बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता की रेसिपी। फ्रेंड्स, इस नाश्ते को हम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बना के तैयार करेंगे, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही इजीली बन के तैयार हो जाती है। अगर अचानक से घर में मेहमान आ जाए ना तो इस नाश्ते को बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं और जो सभी को ज़रूर सी पसंद आएगी। तो चलो देर ना करते हुए इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लीजिए और मिक्सिंग बाउल लेने के बाद ना एक कप मैंने इस तरह से पोहे लिए हैं। आप पोहे कोई सा भी ले सकते हैं, मोटे पतले कोई सा भी पोहे से ना इस नाश्ते को आप बना के तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने पतले वाले पोहे का इस्तेमाल किया है इस नाश्ते को बनाने के लिए। मेरे पास पतले वाले पोहे थे और पोहे लेने के बाद ना इसको हमको दो से तीन बार अच्छे से धो लेना है, क्योंकि पोहे में डस्ट रहता है ना फ्रेंड्स, अच्छे से इस तरह से हाथों से अच्छे से मसलते हुए ना एक से दो बार अच्छे से हमको धो के तैयार कर लेना है। इससे क्या होगा, हम पोहे की जो गंदगी रहेगा ना वो निकल जाएगा इस तरह से दो से तीन बार धोने में, और हमारे पोहे भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद ना इसको ढक के ना पाँच से सात मिनट तक इसको रेस्ट करने के लिए रख देना है, ताकि पोहे अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और हमारा नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो। पाँच से सात मिनट के बाद ना इस तरह से हमारे पोहे बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। हाथों की सहायता से इसको अच्छे से हमको मैश कर लेना है आटे की तरह इस तरह से। फिर फिर इस नाश्ते को और टेस्टी बनाने के लिए इसमें मैंने आधी छोटी चम्मच नमक डाले हैं। नमक अपनी टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। तो इस तरह से मैंने आधी छोटी चम्मच नमक डाले हैं। आधी छोटी चम्मच से कम मैंने हल्दी पाउडर डाले, सिर्फ कलर के लिए फ्रेंड, ज़्यादा नहीं डालना है। और आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें कूटी हुई लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास कूटी हुई लाल मिर्च ना हो तो आप पीसी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चटपटा टेस्ट देने के लिए इसमें अमचूर पाउडर डाले हैं मैंने। आधी छोटी चम्मच जीरा और खूब सारी धनिया पत्ती डाल देना है इस तरह से। और इस धनिया पत्ती डालने के बाद ना एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से मैंने स्लाइसेस में कट करके डाल दिए। इसको मैंने बारीक नहीं काटे, स्लाइसेस में कट करके डाले हैं ताकि हमारे नाश्ता जब बने ना तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आए। तो इस तरह से प्याज डालने के बाद ना दो छोटे चम्मच मैंने इसमें चावल के आटे डाले हैं। अगर आपके पास चावल के आटे ना हो तो इसमें कॉर्नफ्लोर या सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेंड्स। तो मेरे पास चावल के आटे थे ना, तो मैंने दो चम्मच इस तरह से चावल के आटे डाल दिए हैं। चावल के आटे डालने के बाद ना हाथों से अच्छे से इसको बाइंडिंग दे देना है डो की तरह। और इसमें मैंने पानी बिल्कुल भी नहीं डाले हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से पोहे हल्का सा गीला है ना, तो इस तरह से चावल के आटे हमारे डो में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। और मसाले भी इस तरह से हाथों से मसलते हुए ना हमको अच्छे से मिला लेना है, ताकि मसाले और जो पोहे हैं ना अच्छे से बाइंडिंग हो जाए। मुझे थोड़ा सा ठीक लगा ना तो मैं थोड़ा सा दो से तीन चम्मच इस तरह से पानी डाल दिए हैं। और पानी डालने के बाद ना इस तरह से हमको अच्छे से डो फॉर्म में आते तक इसको अच्छे से मिला लेना है।
और इस तरह से और टेस्टी बनाने के लिए एक उबले हुए आलू को मैंने ग्रेट करके डाल दिए हैं। इससे हमारे नाश्ते ना नेक्स्ट लेवल तक हो जाएगा फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होगा और आलू बाइंडिंग का भी काम करेगा और आलू के कारण हमारे नाश्ते में ना बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आएगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैंने एक मीडियम साइज़ के आलू को उबाल के इस तरह से ग्रेट करके डाल दिए हैं और आलू डालने के बाद ना इस तरह से हमको अच्छे से मिला के तैयार कर लेना है। इस तरह से बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से ना इस नाश्ते को बना के तैयार करेंगे। तो मैंने इस तरह से अच्छे से इसको डो की तरह लगा के तैयार कर लिया है। अच्छे से डो की तरह लगने के बाद ना हाथों को क्लीन कर लीजिए फ्रेंड्स। फिर हाथों में हल्का सा तेल लगाने के बाद ना इस तरह से छोटा सा लोई लीजिए और इस तरह से पहले राउंड शेप में बनाने के बाद ना अपने मनपसंद अनुसार इसको शेप दे सकते हैं। तो मैंने इस तरह से इसको शेप बना के तैयार करूँगी। आप अपने पसंद से ना इसको छोटा बड़ा कोई से भी साइज़ से बना सकते हैं फ्रेंड्स। पोहे और आलू से इस तरह से हम बहुत ही यूनिक और टेस्टी नाश्ता बहुत ईजिली बना के तैयार कर सकते हैं। तो मैंने बारी बारी करके ना सभी को इस तरह से तैयार कर लिया है। सभी तैयार करने के बाद ना इसको हम लोग फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए ना पैन में मैंने दो बड़े चम्मच तेल गर्म करने के लिए रख दिया था। तेल हल्का सा गर्म होने के बाद ना जो नाश्ते हम लोग बना के रखे थे ना बारी बारी करके इस तरह से डाल देना जितने पैन में आएंगे। तो इस तरह से लो टू मीडियम गैस में इसको हमको पकाएंगे और नीचे से हल्का सा कलर चेंज होने के बाद ना इस तरह से इसको सावधानी से पलट देना है। और कितने अच्छे से हमारे नाश्ते में कलर आए फ्रेंड्स, आप देख भी सकते हैं। इस तरह से हम बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से ना पोहे और आलू से बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। इस नाश्ते को फ्राई करने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता, बहुत ही झटपट फ्राई हो जाता है। तो इस तरह से अलटते पलटते दोनों तरफ को क्रिस्प होने तक पका लेना है और इस तरह से कलर चेंज होने के बाद इसको निकाल लीजिए और बचे वाले नाश्ते को भी ना इसी सेम प्रोसेस से हमको फ्राई करके तैयार कर लेना है। इस तरह से हमारा बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बन के तैयार हुआ है। तो मैंने बचे वाले को भी ना इसी तरह से फ्राई करके निकाल लिया। इस तरह से प्लेट में निकालिए और तैयार है हमारा पोहे से बहुत क्रिस्पी नाश्ता फ्रेंड्स। तो इस नाश्ते को आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो इस, तो इस क्रिस्पी नाश्ता को आप टमाटो केचप या अपने मनपसंद अनुसार चटनी या सॉस के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी फ्रेंड्स। तो इस रेसिपी को ज़रूर से एक बार बना के देखना और ये नाश्ते की रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली नई रेसिपी देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह स्वादिष्ट रेसिपी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.